नमस्कार, मैं हूं दिव्या। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सक्षमता परीक्षा का गलत उत्तर अपलोड करने पर समिति ने एजेंसी से मांगा स्पष्टीकरण। बारिश के कारण किसानों के साथ जनजीवन भी प्रभावित। BPSC टीचर भर्ती पेपर लीक मामले में रिमांड पर लिए आरोपियों से चल रही पूछताछ। आयोग 18 साल पूरे होने वाले युवाओं को मतदान का दे रही मौका। बाहर की खबरों के बीच रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या का वायरल हो रहा वीडियो। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सक्षमता परीक्षा का गलत उत्तर अपलोड करने पर समिति ने एजेंसी से मांगा स्पष्टीकरण। सक्षमता परीक्षा का गलत उत्तर एजेंसी द्वारा अपलोड कर दिया गया है। अब इस मामले में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा स्पष्टीकरण मांगा गया है। किस परिस्थिति में गलती हुई, अब इसका जवाब बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को देनी होगी। आपको बता दें कि 20 मार्च को समिति की वेबसाइट www.bsebsakshamta.com पर बोर्ड ने सॉफ्टवेयर पे उपयुक्त तकनीकी समस्या का निराकरण कर त्रुटि रहित मॉडल अपलोड कर दिया है। 26 फरवरी से 1 मार्च और 6 मार्च को आयोजित सक्षमता परीक्षा की उत्तर कुंजी बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा रद्द कर दी गई है। उसके बाद बुधवार को फिर से नई आंसर की जारी की गई है। 21 मार्च तक संबंधित अभ्यर्थियों से वेबसाइट पर आपत्ति की मांग समिति द्वारा की गई थी। हालांकि अब इस आपत्ति दर्ज करने की तारीख 22 मार्च कर दी गई है। बारिश के कारण किसानों के साथ जनजीवन भी प्रभावित। बारिश में इन दिनों कई जगहों पर तेज बारिश के कारण अभी से ही जनजीवन प्रभावित होते दिख रहे हैं। बारिश के मौसम से पहले ही शहरों की नालियां तो ग्रामीण क्षेत्र के सड़कों की हालत खराब हो चुकी है। बारिश के कारण किसानों को भी काफी नुकसान हुआ है। खेतों में गेहूं और दलहन की फसल को काफी नुकसान पहुंचा है। आज भी प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। गेहूं के फसल तो खेतों में तेज पछुआ हवा और बारिश के कारण नीचे गिर गए। BPSC टीचर भर्ती पेपर लीक मामले में रिमांड पर लिए गए आरोपियों से चल रही है पूछताछ। BPSC टीचर भर्ती तीसरे चरण परीक्षा के पेपर लीक मामले में जितने लोग गिरफ्तार हुए वे सभी रिमांड पर हैं। रिमांड में लिए गए सभी अभियुक्तों से ईओयू की एसआईटी पूछताछ करेगी। रिमांड पर लिए गए तीन मुख्य अभियुक्तों से आज पूछताछ की जा रही है। रिमांड अवधि दो दिनों की है। उसके बाद अन्य अभियुक्तों के से रिमांड पर पूछताछ की खबर सामने आई है। रिमांड के दौरान ये जानने की कोशिश होगी कि उन्हें इस बात की जानकारी कैसे मिली कि कोलकाता के किस प्रेस में प्रश्न पत्र को छापने के लिए भेजा जा रहा है। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक BPSC के कुछ अधिकारी और कर्मी भी जांच के घेरे में आ रहे हैं। निर्वाचन आयोग 18 साल पूरे होने वाले युवाओं को मतदान का दे रही मौका। लोकसभा चुनाव में मतदान देने के लिए मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है। इसी कड़ी में जिन भी युवाओं की उम्र 18 साल पूरी हो चुकी है उन्हें भी मतदान देने के लिए जागरूक किया जा रहा। आपको बता दें कि पूरे देश में लोकसभा के ये चुनाव सात चरणों में होने वाले हैं। तो इन सात चरणों में पहले को छोड़कर शेष के लिए एक अप्रैल 2024 18 वर्ष पूरी करने की अर्हता तिथि निर्धारित की गई है। भारत निर्वाचन आयोग के सचिव पवन दीवान ने इस संबंध में राज्य के सभी मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को पत्र भी लिखा है।
पटना हाई कोर्ट के नए जज के रूप में शपथ लेंगे Justice Chandel. पटना हाई कोर्ट के अब नए जज छत्तीसगढ़ के जस्टिस अरविंद सिंह चंदेल बनेंगे। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में पाँच वरिष्ठ जजों की कॉलेजियम गठित हुई थी। इस दौरान इन्होंने Justice Chandel के नाम की अनुशंसा केंद्र सरकार से की थी, जिसके बाद केंद्र सरकार और राष्ट्रपति ने Justice Chandel के नाम को स्वीकृति दे दी। अब पटना हाईकोर्ट के जज के पद पर Justice Chandel शपथ लेंगे। प्रशासनिक कारणों से Justice Chandel को स्थानांतरण छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट से पटना हाईकोर्ट में किया गया है। राजभवन की बैठक में नहीं पहुँचे kk Pathak, वीसी ने कह दी ये बात। शिक्षा विभाग और राजभवन के बीच करवाहट बढ़ती ही जा रही है। अब इसी कड़ी में खबर सामने आई कि kk Pathak राजभवन की बैठक में नहीं पहुँचे। इस बैठक के दौरान रिक्त पदों पर बहाली, बैंक खाता संचालन, अंकेक्षण, आपत्ति का निराकरण करने के निर्देश राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर द्वारा दिए गए हैं। हालाँकि इस बैठक में बुलाए जाने के बाद भी kk Pathak नहीं पहुँचे, लेकिन kk Pathak की जगह शिक्षा विभाग की तरफ से सचिव वैद्यनाथ यादव शामिल हुए थे। इस दौरान वीसी ने कहा कि पैसों के अभाव में शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मचारियों को वेतन आदि के भुगतान में परेशानी हो रही है। विश्वविद्यालय के कार्य विभाग की कार्रवाई से बुरी तरह प्रभावित हो रहे हैं। कुलपति और विश्वविद्यालय के पदाधिकारियों पर प्राथमिकी दर्ज करवाई जा रही है। विवि के खाता संचालन पर रोक लगा दी गई है। राजभवन के बिना संज्ञान में लाए विवि में बार बार अंकेक्षण कराया जा रहा है। आपके अनुसार kk Pathak बिहार के शिक्षा विभाग के लिए कैसा काम कर रहे हैं, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएँ। अब इस मामले में यूट्यूबर मनीष कश्यप पर दर्ज हुई प्राथमिकी। आचार संहिता उल्लंघन मामले में पूर्वी चंपारण के आदापुर में बीते ही दिन यूट्यूबर मनीष कश्यप सहित 10 अज्ञात लोगों पर प्राथमिकी दर्ज हुई है। ये प्राथमिकी दरपा थाने में दर्ज हुई है। मामले को लेकर डीएसपी धीरेन्द्र कुमार ने बताया है कि थाना अध्यक्ष उमाशंकर मांझी ने छौरा दानो सीओ ऋषभ सिंह यादव के आवेदन पर शिकायत दर्ज की है। मामले को लेकर अज्ञात लोगों को चिन्हित किया जा रहा है और नामजद आरोपियों को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही आचार संहिता लागू हो चुका है। ऐसे में कई चीजों पर पाबंदी रहती है, लेकिन जानकारी सामने आई है कि मनीष कश्यप ने आचार संहिता का उल्लंघन किया है। नवादा में अवैध खनन का चल रहा काम जानकारी होने के बाद भी नहीं हो रही कार्रवाई। रात के अंधेरे के साथ अब दिन में भी जेसीबी से नवादा के रजौली थाना क्षेत्र में सवैया टार पंचायत के अंतर्गत जंगली क्षेत्रों में अवैध अभ्रक खनन की खबर सामने आई है। साल 2021 में खनन मंत्री जनक राम ने भी इन खदानों का दौरा किया था। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को कड़े निर्देश दिए थे। बावजूद इसके अवैध खनन अभी भी जारी है। इस अवैध खनन के बारे में कई बड़े से बड़े अधिकारियों को भी जानकारी है, फिर भी अभी तक इस मामले पर कोई सख्त कार्रवाई नहीं हुई है। यहाँ पर अवैध खनन के साथ और भी कई गैर कानूनी कामों को अंजाम दिया जा रहा है। इस काम के लिए पाँच से दस साल तक के बच्चों को भी लगाया गया है, जो संकीर्ण और जर्जर खान में छेनी हथौड़ी से अभ्रक तोड़ते नजर आते हैं।
पटना जिले के सत्रह हजार शिक्षकों को मिलेगा टैब। नए सत्र से पटना जिले के शिक्षकों को टैब दिए जाएंगे और शिक्षक अब इसी टैब के माध्यम से अपनी ऑनलाइन उपस्थिति भी दर्ज करेंगे। आपको बता दें कि ये टैब कक्षा एक से बारहवीं तक के सत्रह हजार शिक्षकों को मिलेंगे। नौ से बारहवीं तक के शिक्षकों को ये टैब पहले चरण में दिए जाने की तैयारी है। उसके बाद कक्षा एक से आठवीं तक के शिक्षकों को टैब उपलब्ध करवाए जाने की तैयारी है। इस टैब से ये भी पता चलेगा कि शिक्षक एक दिन में कितनी कक्षाएं ले रहे हैं। साथ ही एक से बारहवीं तक के पाठ्यक्रम में भी इस टैब में अपलोड किए जाएंगे, जिससे शिक्षक किताब की बजाय अब टैब की मदद से पढ़ाई जाने वाली विषय से अद्यतन रहेंगे। प्रधानाध्यापक के पास भी टैब होगा और वे इसी की मदद से मीटिंग में जुड़ेंगे और विभाग को हर दिन की रिपोर्ट सौंपेंगे। इस दौरान विभाग को मिशन दक्ष और विशेष कक्षा की जानकारी भी देनी होगी। सिवान में डेढ़ करोड़ रुपए की कीमत के शराब पर चला बुलडोजर। सिवान जिला प्रशासन ने डीएम के आदेश पर डेढ़ करोड़ रुपए के शराब पर बुलडोजर चलाया है। इस दौरान सिवान के पुलिस लाइन में लगभग पच्चीस हजार देसी और विदेशी शराब को नष्ट किया गया है। ये, ये शराब जिले के कई थाने द्वारा पकड़े गए थे, जिसके बाद डीएम ने इसे नष्ट करने के आदेश दिए थे। डेढ़ करोड़ रुपए की कीमत के ये देसी और विदेशी शराब सिवान उत्पाद अधीक्षक अविनाश प्रकाश की देखरेख में बुलडोजर से नष्ट किए गए हैं। बता दें कि इन दिनों होली और लोकसभा चुनाव से पहले प्रदेश में कई जगहों पर पुलिस प्रशासन अलर्ट में है। बेगूसराय में बैंक से 20 लाख रुपए की लूट को बदमाशों ने दिया अंजाम। बेगूसराय जिले से एक बड़ी बैंक लूट की वारदात सामने आई है। दरअसल 20 लाख रुपए तक की लूट एचडीएफसी बैंक का ये शाखा बेगूसराय शहर में हर हर महादेव चौक पर स्थित है। लूट की वारदात सामने आते ही पुलिस घटना स्थल पर पहुंची और मामले की छानबीन की जा रही है। सीसीटीवी भी खंगाले जा रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार इस लूट की वारदात को अंजाम देने के लिए ये बदमाश बैंक ग्राहक के रूप में आए थे। उन्होंने बैंक में प्रवेश हथियार के साथ की और थोड़ी ही देर में सभी को हथियार से डराकर बैंक कर्मियों की पिटाई कर दी। फिर उन्होंने 20 लाख रुपए के लूट को अंजाम दिया। हालांकि इस मामले में फिलहाल कोई आधिकारिक तौर पर जानकारी सामने नहीं आई है। गया लोकसभा क्षेत्र से मांझी ने अपने प्रत्याशी की, की घोषणा। बिहार में एनडीए के सीट बंटवारे में बीजेपी को सत्रह, जदयू को सोलह, चिराग की पार्टी को पांच और मांझी व कुशवाहा की पार्टी को एक एक सीट मिला है। अब सीट मिलने के बाद हम के संरक्षक जीतन राम मांझी ने अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। आपको बता दें कि मांझी को गया लोकसभा क्षेत्र की सीट मिली है और संतोष सुमन ने पार्टी की तरफ से बताया है कि सीट से खुद जीतन राम मांझी चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने बताया कि वे अपने एजेंडे के साथ जनता के बीच जाएंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान हम पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष सुमन ने बताया कि इस बात पर निर्णय संसदीय बोर्ड की बैठक में सर्वसम्मति के साथ हुआ है। राजद के प्रत्याशियों को बांट रही सिंबल की खबर सुनते ही राबड़ी आवास पहुंचे कांग्रेस से अखिलेश।
एनडीए के सीट शेयरिंग तय होने के बाद अब सभी को बिहार में महागठबंधन के सीट बंटवारे का इंतजार है। हालांकि खबर सामने आई है कि राजद ने कुछ सीटों पर अपने कैंडिडेट को फाइनल कर दिया है, जिसमें अधिकतर सीटें पहले चरण की शामिल हैं। साथ ही ये भी चर्चा देखने को मिल रही कि राजद उम्मीदवारों को कुछ सीटों पर लालू यादव द्वारा सिंबल भी दे दिया गया है। महागठबंधन में बिना सीट शेयरिंग का ऐलान किए ही राजद ने अपने प्रत्याशियों को सिंबल देने शुरू कर दिए हैं। इस बात की जानकारी सामने आते ही कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह दिल्ली से पटना राबड़ी आवास पर पहुंचे और लालू यादव से उन्होंने मुलाकात की। इस संबंध में जब मीडिया कर्मियों ने उनसे सवाल किया तो वे इन सवालों के जवाब देने से भी बचते नजर आए। राम को काल्पनिक बताने वाले मांझी ने जय श्री राम का लगाया नारा। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में इस बार लोकसभा के चुनाव में एनडीए ने 400 पार के लक्ष्य को तय किया है। एनडीए के घटक दल अपने हिंदू वोटरों को साधने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी भी एनडीए का ही हिस्सा है। जो जीतन राम मांझी कभी रामायण और भगवान राम को काल्पनिक व पूजा पाठ को बेमतलब बताया करते थे, आज एनडीए में शामिल होने के बाद उनके सुर भी बदलते नजर आए। दरअसल गया में अपने आवास पर होली मिलन समारोह के दौरान खुले मंच पर जीतन राम मांझी जय श्री राम के नारे लगाते हुए नजर आए। इस दौरान उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के सनातन धर्म ही संस्कृति है। श्री राम के जयकार का नारा लगाने पर जब मीडिया ने उनसे सवाल किया तो उन्होंने कहा कि उन्होंने कभी राम और कृष्ण का विरोध नहीं किया है। करवाहट की खबरों के बीच रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या का वायरल हो रहा ये वीडियो। रोहित शर्मा और हार्दिक पांड्या के बीच करवाहट की कई खबरें सोशल मीडिया पर देखने को मिल रही थी। आपको बता दें कि मुंबई इंडियंस का नया कप्तान रोहित शर्मा की जगह हार्दिक पांड्या को बनाया गया है। अब इसी बीच मुंबई इंडियंस शिविर में अभ्यास मैच से पहले दोनों खिलाड़ी नजर आए। इस दौरान दोनों को ही एक दूसरे को गले लगाते देखा गया। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर भी जमकर वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि रोहित शर्मा को कप्तानी से क्यों हटाया गया, इससे लेकर कोई खास वजह सामने नहीं आई है। हालांकि अब देखना होगा कि हार्दिक पांड्या की कप्तानी में और रोहित शर्मा के साथ टीम का प्रदर्शन कैसा रहता है। आपके अनुसार हार्दिक पांड्या और रोहित शर्मा की जोड़ी क्या मुंबई इंडियंस को आईपीएल का खिताब जिता पाएगी? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है धीरेन्द्र गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, नंद कुमार सिंह, सुशील कुमार मोदी, ओंकार सिंह, रंजीत मिश्रा, नुन्नू, गोलू कुमार, संजीव कुमार, नौसाद रजा, रवि कुमार राम, कन्हैया कुमार, सुजय कुमार, शिव शंकर दास, अनवर करीम खान, विजेंद्र सिंह, मोहम्मद जाकिर हुसैन। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।